दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ आर्टिकल लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से जहाँ मैं करने वाला हूँ इसको हिंदी में ट्रांसलेट। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। L S secretariat notice to Rahul seeks reply by February 15 for remarks on PM. क्या मतलब है इसका? जो लोकसभा सचिवालय है उसके नोटिस ने क्या कहा है, राहुल से जवाब मांगा है। रिप्लाई राहुल से जवाब मांगा है। सीख का मतलब मांगना होता है। बाय फरवरी 15 मतलब 15 फरवरी तक। फॉर क्यों मांगा है? फॉर रिमार्क्स ऑन पीएम, जो उन, उनकी टिप्पणियों के लिए जो उन्होंने की थी ऑन पीएम मतलब प्रधानमंत्री पर, प्राइम मिनिस्टर पर। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें और जो word meaning आपको लगे आपके काम के हैं आप उसे ही आप उसे ज़रूर नोट करें। The Lok Sabha Secretariat has asked Congress MP Rahul Gandhi to respond by February 15 to notices given by BJP members regarding his remarks on Prime Minister Narendra Modi in the House. क्या मतलब हुआ दोस्तों? uh, जो लोकसभा सेक्रेटरीट हैं, द लोकसभा सेक्रेटरीट मतलब सचिवालय, हैज़ आस्क्ड उसने कहा है कांग्रेस एमपी राहुल गांधी को, जो कांग्रेस के एमपी राहुल गांधी उनको कहा है टू रिस्पॉन्ड मतलब जवाब देने के लिए बाय फरवरी 15 मतलब 15 फरवरी तक, टू नोटिसेस उन मतलब उन नोटिसेस का जवाब देने के लिए क्या है और नोटिसेस गिवन बाय बीजेपी जो कि बीजेपी के द्वारा दिए गए हैं उनको, बीजेपी मेंबर्स के द्वारा, सदस्यों के द्वारा, रिगार्डिंग his remarks उनकी जो टिप्पणियों के बारे में, ऑन प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री के ऊपर, Narendra Modi Narendra Modi in the house जो उनकी टिप्पणियां थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर, इन द हाउस मतलब कि सदन में। आगे देखिए, In a letter to Gandhi dated February 10, the secretariat has asked him to furnish his reply on breach of privilege notices. क्या मतलब हुआ? In a letter to Gandhi मतलब कि गांधी को एक पत्र में डेटेड फरवरी 10 जो कि जिसकी डेट क्या है 10 फरवरी, द सेक्रेटरिएट सचिवालय जो है हैज़ आस्क्ड सचिवालय ने पूछा है, हैज़ आस्क्ड मतलब पूछा है, हैज़ आस्क्ड हिम मतलब उनसे पूछ पूछा है, या फिर हम कह सकते हैं जब किसी को कुछ करने को कहते हैं तब भी आस्क का प्रयोग कहा किया जाता है। तो क्या आ, क्या है कि एक लेटर में गांधी को आ, जिसकी डेट है 10 फरवरी, द सेक्रेटरिएट हैज़ आस्क्ड मतलब जो सचिवालय है उसने कहा है हिम टू फर्निश, क्या कहा है टू फर्निश मतलब प्रस्तुत करने को, हिज रिप्लाई उनका जवाब, उनका जवाब प्रस्तुत करने को कहा है। किस पर? On breach of privilege notices. Breach of privileges का मतलब क्या होता है? विशेषाधिकार का उल्लंघन या विशेषाधिकार का हनन का जो नोटिस है उनको, अगेंस्ट हिम उनके खिलाफ, बाय बीजेपी एमपीज जो कि बीजेपी एमपीज के द्वारा, जिनका नाम है MPs Nishikant Dubey and Pralhad Joshi. Also the parliamentary affairs minister, और और किसके द्वारा? पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर, इसको कह सकते हैं संसद कार्य मंत्री के द्वारा, संसदीय कार्य मंत्री के द्वारा बाय फरवरी 15, 15 फरवरी तक, for the Lok for the Lok Sabha speakers consideration, मतलब कि लोकसभा के जो स्पीकर हैं उनके विचार के लिए। कंसिडरेशन का मतलब होता है सोच विचार। आगे देखिए, Following Gandhi's speech in Lok Sabha on the on the motion of thanks on the President's address on Tuesday in which he commented on the Hindenburg Adani issue. क्या मतलब हुआ? फॉलोइंग, फॉलोइंग का मतलब होता है किसी चीज़ का पीछा करते हुए या उसके बाद। फॉलोइंग गांधी स्पीच, जो गांधी की स्पीच थी मतलब भाषण था, इन लोकसभा, लोकसभा में, on the motion of thanks, motion of thanks का मतलब होता है धन्यवाद प्रस्ताव पर, on the motion of thanks on on the President's address, मतलब कि uh, राष्ट्रपति के uh, संबोधन पर, प्रेसिडेंट एड्रेस ऑन ट्यूसडे, मंगलवार को, इन विच ही कमेंटेड, जिस पर उन्होंने कमेंट किया मतलब कि टिप्पणी की, on the Hindenburg Adani issue, Hindenburg Adani का जो मुद्दा है उस पर। Dubey and Joshi had moved the notice, जो दुबे और जोशी हैं उन्होंने मूव किया था, क्या नोटिस को मूव किया था, अगेंस्ट हिम, उनके खिलाफ। बोथ द बीजेपी लीडर्स, जो दोनों बीजेपी के लीडर्स हैं, नेता हैं, इन देयर नोटिस, अपने नोटिस में टू लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, जो लोकसभा स्पीकर ओम बिरला हैं, हैव अलेज्ड, उन्होंने ऐसा आरोप लगाया है, हैव अलेज, अलेज का मतलब होता है किसी चीज़ का आरोप लगाना, हैव अलेज्ड दैट कि गांधीज कमेंट्स वर बेसलेस, जो गांधी के जो कमेंट थे मतलब कि जो टिप्पणियां थी, वर बेसलेस, वर बेसलेस मतलब वो आधारहीन थी, आधारहीन मतलब निराधार भी कह सकते हैं, जिसमें कोई आधार ना हो, baseless. And the and he made contemptuous, unparliamentary and dishonourable allegations. क्या मतलब हुआ? uh, उनके जो कमेंट थे वो बेसलेस थे, मतलब निराधार थे। And that he made contemptuous, contemptuous का मतलब होता है तिरस्कारपूर्ण, अनपार्लियामेंट्री मतलब असंसदीय, एंड डिसऑनरेबल मतलब कि कह सकते कह सकते हैं डिसऑनरेबल का मतलब होता है अपमानपूर्ण, एलिगेशंस मतलब कि आरोप। Several remarks made by Congress leader, जो सेवरल मतलब होता है अनेक, जो कई रिमार्क्स है मतलब जो अनेक टिप्पणियां थी, मेड बाय कांग्रेस लीडर, जो कांग्रेस के लीडर द्वारा की गई, कांग्रेस लीडर गांधी के द्वारा की गई, वर एक्सपंज्ड, उन्हें निकाल दिया गया, एक्सपंज में निकाल देना, बाय द स्पीकर, स्पीकर के द्वारा। तो दोस्तों ये एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल था जो मैंने आपके सामने ट्रांसलेट किया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a nice day and bye.